Hello friends, welcome to maths browser YouTube channel. और आज हम लोग Static gk में classical dance के बारे में पढ़ेंगे, जिसको हिंदी में कहते हैं शास्त्रीय नृत्य। भारत में कितने और कौन-कौन से classical dance हैं, वे किस राज्य से संबंधित हैं, इसके अलावा वे कौन से पॉइंट है जहां से क्वेश्चन आ सकता है और हमें जानना चाहिए, उन सभी बिंदुओं के ऊपर बात करेंगे। वैसे तो देखा जाए तो ये एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक है और आप कई जगह देखेंगे, यूट्यूब पर भी देख सकते हैं कि इस टॉपिक को मात्र चार पाँच मिनट में पढ़ा करके चुटकियों में समाप्त कर दिया जाता है और केवल इतना बता दिया जाता है कि कौन सा नृत्य किस राज्य से संबंधित है, और इसी में सभी अलग-अलग तरह के ट्रिक को भी अपनाते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि केवल इतना ही पूछा जाए कि कौन सा नृत्य किस राज्य से संबंधित है, कुछ और भी पूछा जा सकता है। तो आज हम चुटकियों में नहीं पढ़ के थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे ताकि सारा चीज आपको केवल सुन करके याद हो जाए और इस टॉपिक से कैसा भी क्वेश्चन आ जाए तो आप बना पाएं। तो आइए शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके notification बेल को ऑन कर लें ताकि ऐसे ही बेहतरीन वीडियो आपको मिलता रहे। तो classical dance का अगर बात करें तो भारत में वर्तमान में कुल आठ classical dance हैं। bharatnatyam जो तमिलनाडु राज्य से संबंधित है, mohiniattam केरल से संबंधित है, कथकली ये भी केरल से संबंधित है, कथक ये उत्तर भारत से संबंधित है। अब यहाँ पर देखिए कई जगह बुक में देखने को मिलता है कि कथक जो है उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो ये केवल उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि पूरे उत्तर भारत से संबंधित है, जिसमें मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश भी आता है। तो अगर ऑप्शन में उत्तर प्रदेश और उत्तर भारत दोनों दे दिया जाए तो सही आंसर हो जाएगा उत्तर भारत, और अगर उत्तर भारत ऑप्शन में नहीं है तब आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो ऑप्शन के अनुसार आप अपने आंसर का चयन करेंगे। उसके बाद है kuchipudi जो आंध्र प्रदेश से संबंधित है, फिर oddisi जो उड़ीसा से संबंधित है, नाम से ही पता चल रहा है, manipuri मणिपुर से संबंधित होगा, और लास्ट है सत्रिया नृत्य जो असम से संबंधित है। तो सबसे पहले तो आपको यही याद होना चाहिए कि कौन सा नृत्य किस राज्य से संबंधित है, क्योंकि यहाँ से कई बार और बार-बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा नृत्य किस राज्य से संबंधित है। अब हम सभी के बारे में थोड़ा सा अलग-अलग डिटेल में बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर bharatnatyam के बारे में बात करें तो bharatnatyam को ही चधीर अट्टम नृत्य भी कहा जाता है। अब देखिए अगर bharatnatyam के जगह पर एग्जाम में चधीर अट्टम लिख दिया जाए तो जो स्टूडेंट bharatnatyam के बारे में जानते हैं वो भी या तो क्वेश्चन को छोड़ करके आ जाएंगे, नहीं तो फिर गलत कर देंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने पढ़ा ही नहीं है, है ना। तो bharatnatyam को ही चधीर अट्टम नृत्य भी कहा जाता है और ये भारत का सबसे प्राचीनतम नृत्य कला शैली है। ये कितना पुराना है इसका अनुमान आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस नृत्य का जिक्र जो है भरत मुनि का एक पुस्तक है नाट्य शास्त्र, उसमें किया गया है।
और bharatnatyam डांस को महिलाओं के द्वारा किया जाता है और उन महिलाओं को देवदासी कहा जाता है। तो कई जगह ये भी लिखा हुआ है कि इस नृत्य को देवदासियों के द्वारा किया जाता है। तो देवदासी कोई अलग तरह की महिला नहीं होती है, बल्कि जो महिला इस डांस को करती है उन महिलाओं को देवदासी कहा जाता है। तो वही सभी पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है। इसे चधीर अट्टम भी कहा जाता है और भारत का सबसे प्राचीनतम नृत्य कला शैली है और इसका वर्णन भरत मुनि के पुस्तक नाट्य शास्त्र में भी मिलता है। इस नृत्य को महिलाओं के द्वारा किया जाता है जिसे देवदासी कहा जाता है। और अगर कुछ नृत्यांगना का बात करें जो इस डांस को करने के लिए फेमस है तो दो तीन नाम आप याद रख सकते हैं, यामिनी कृष्णमूर्ति, टी बाला सरस्वती और सोनल मानसिंह। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है यामिनी कृष्णमूर्ति, क्योंकि इनको लेकर के कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस नृत्य से है। तो इनका संबंध दो नृत्य से है, bharatnatyam में भी आप इनका नाम देख सकते हैं और इधर kuchipudi में भी इनका नाम देख सकते हैं। तो दोनों ही डांस को ये करती है, तो आप अपना आंसर ऑप्शन के अनुसार देंगे। और bharatnatyam का कुछ झलक अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से bharatnatyam डांस को किया जाता है। और अब हम बात करते हैं mohiniattam के बारे में। तो mohiniattam नृत्य भी महिलाओं के द्वारा ही किया जाता है और उन महिलाओं को भी देवदासी ही कहा जाता है। देखिए, अगर देवदासी का बात आवे तो तीन चार नृत्य आपको ध्यान देना है, bharatnatyam, mohiniattam, kuchipudi और oddisi. इन चारों ही नृत्य को करने वाली महिलाओं को देवदासी ही कहा जाता है। और mohiniattam में जो मोहिनी शब्द है उसका मतलब होता है मन को मोह लेने वाला। एक ऐसी सुंदर स्त्री जो देखने वालों का मन मोह ले, उसको मोहिनी कहा जाता है। और ये रूप को भगवान विष्णु ने दो बार धारण किया था। एक बार तब धारण किया था जब गलती से किसी कारणवश भगवान शिव के द्वारा भस्मासुर को यह आशीर्वाद दे दिया गया था कि भस्मासुर जिसके भी सर पर हाथ रख देगा वो वहीं पर जल करके भस्म हो जाएगा। तो भस्मासुर ने क्या किया था कि भगवान शिव के पीछे ही दौड़ पड़ा था उन्हीं के सर पर हाथ रखने के लिए। तो विष्णु भगवान ने क्या किए कि एक सुंदर स्त्री का रूप धारण कर लिए, मतलब मोहिनी रूप धारण कर लिए और भस्मासुर के मन को मोह लिए और उनसे डांस करवा दिए। और डांस करते समय भस्मासुर का हाथ उसी के सर पर रखवा दिए, तो भस्मासुर खुद ही वहां पर जल गया था। तो वहां पर भगवान शिव का मोहिनी रूप कहा जाता है। और एक बार तब धारण किए थे जब समुद्र मंथन चल रहा था और मंथन के दौरान जब अमृत का घड़ा निकला समुद्र से, तो वो घड़ा राक्षसों के पास नहीं चला जाए, समस्त देवी देवताओं के पास बना रहे। तो वहां पर भी भगवान विष्णु ने मोहिनी रूप धारण किया था और घड़ा को अपने हाथ में लिया था। तो वहां पर भी भगवान विष्णु को मोहिनी रूप कहा जाता है, है ना। तो यही सभी पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है। इस नृत्य को महिलाओं के द्वारा किया जाता है जिसे देवदासी कहा जाता है। देवदासी का उत्तराधिकार का अगर बात करें तो bharatnatyam, mohiniattam, kuchipudi और oddisi, मतलब इन चारों ही डांस को करने वाली महिलाओं को देवदासी कहा जाता है। इसके बाद है मोहिनी का अर्थ है ऐसी सुंदर महिला जो देखने वालों का मन मोह ले, और भगवान विष्णु ने दो बार मोहिनी रूप धारण किया था, है ना। और अगर mohiniattam डांस का कुछ नृत्य आप देखना चाहें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से mohiniattam नृत्य को किया जाता है।
इसके बाद है कथकली, और कथकली भी केरल राज्य से ही संबंधित है। और कथकली जो नृत्य है वो पुरुषों के द्वारा किया जाता है और इसमें रामायण, महाभारत और वेद पुराण आदि में जो कहानियां दिया गया है उसको नाटक के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। और अगर कुछ कलाकार का बात करें जो कथकली करते हैं तो उसमें राम गोपाल, उदय शंकर और कृष्णन कुट्टी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कृष्णन कुट्टी, क्योंकि इनको लेकर के कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कृष्णन कुट्टी का संबंध किस नृत्य से है, तो इनका संबंध कथकली से है। और कथकली नृत्य का कुछ अगर झलक आप देखना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह से कथकली को किया जाता है। और इसके बाद है कथक, और कथक कहाँ से संबंधित है, तो उत्तर भारत या फिर उत्तर प्रदेश। और कथक का मतलब होता है कहानी, और कथक नृत्य में राधा कृष्णा से संबंधित जो कहानियां हैं उस कहानी को नाटक के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। और सबसे अजीब बात यह है कि कथक नृत्य को करने के लिए पैरों में सौ से अधिक घुंघरू बांधना पड़ता है। तो आप समझ सकते हैं कि सौ से अधिक घुंघरू जब पैरों में बांध लिया जाएगा तो कितना वजन हो जाएगा और डांस करना कितना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन कथक नृत्य में ऐसा किया जाता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कथक का अर्थ होता है कहानी। इसमें राधा कृष्णा से संबंधित कहानी को नाटक के रूप में प्रस्तुत किया जाता है और पैरों में सौ से अधिक घुंघरू बांध कर इस नृत्य को किया जाता है, है ना। और एक चीज आपको और ध्यान रखना है कि कथक नृत्य से संबंधित कुछ घराने भी हैं, जैसे लखनऊ घराना, जयपुर घराना, बनारस घराना और रायगढ़ घराना। अब देखिए ये घराने किस प्रकार से इस नृत्य से संबंधित है, तो ये सभी घराने जो है वो कथक नृत्य करने वाले कलाकारों को आश्रय प्रदान करते थे। मतलब जो भी कलाकार कथक नृत्य को करते थे तो इन घरानों में शामिल कर लिया जाता था उनको। तो इस प्रकार से ये सभी घराने कथक नृत्य से संबंधित है। तो सबसे पहला है लखनऊ घराना, और लखनऊ घराने को अवध के नवाब वाजिद अली शाह के द्वारा बसाया गया था। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण व्यक्ति रहते थे जिनको लेकर के अभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है, उनका नाम है पंडित बिरजू महाराज। क्वेश्चन पूछा जाता है कि पंडित बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से था, तो इनका संबंध लखनऊ घराने से था। और अगर नृत्य का बात करें तो इनका संबंध जो है कथक नृत्य से था, है ना। इसके बाद है अगला जयपुर घराना। तो जयपुर घराने को राजस्थान के कछवाहा राजाओं के द्वारा बसाया गया था और यहाँ भी एक महत्वपूर्ण व्यक्ति रहते थे जिनको लेकर के क्वेश्चन पूछा जाता है, उनका नाम है पंडित बिंदादीन महाराज। तो पंडित बिंदादीन महाराज का संबंध जयपुर घराना से है और कथक नृत्य से है, है ना। उसी प्रकार से है बनारस घराना। बनारस घराने को जानकी प्रसाद के द्वारा बसाया गया और पंडित लच्छू महाराज इस घराने से संबंधित थे। फिर है रायगढ़ घराना। रायगढ़ घराने को छत्तीसगढ़ के राजा चक्रधर सिंह के द्वारा बसाया गया, है ना। और इसमें पंडित फिरतू महाराज, पंडित कार्तिक राम और कल्याण दास, ये सभी व्यक्ति का संबंध कहाँ से है, तो रायगढ़ घराना से है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, एक एक व्यक्ति का नाम आपको याद रखना है जो इंपॉर्टेंट है। जैसे पंडित बिरजू महाराज का संबंध किससे है याद रखना है, पंडित बिंदादीन महाराज। फिर आ, फिर आपका है लच्छू महाराज, है ना। ये तीनों याद रखना है और यहाँ से पंडित फिरतू महाराज को कम से कम याद रखना है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक एक नाम आपको सभी में कम से कम याद रखना है, है ना। और अगर कथक नृत्य का कुछ झलक देखना चाहें तो आप फिर से यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह से इस नृत्य को किया जाता है। और इसके बाद है kuchipudi, जिसका संबंध आंध्र प्रदेश से है। और kuchipudi नृत्य का जो नाम है वो एक गांव के नाम पर रखा गया है। आंध्र प्रदेश में एक जिला है कृष्णा जिला, और उस जिला में एक गांव है जिसका नाम है kuchipudi. उस गांव के नाम पर इसका नाम रखा गया है क्योंकि उस गांव के जो ब्राह्मण समुदाय के लोग थे उस ब्राह्मण समुदाय के पुरुषों के द्वारा इस डांस को किया जाता था। हालांकि बाद में पूरे आंध्र प्रदेश में किया जाने लगा और फिर महिलाओं के द्वारा भी किया जाने लगा। तो वही सभी पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है। इस नृत्य का नाम आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिला के गांव kuchipudi के नाम पर है और इसे ब्राह्मण समुदाय के पुरुषों के द्वारा किया जाता था, फिर महिला भी करने लगी। और अगर कुछ कलाकार का बात करें जो kuchipudi डांस के लिए फेमस है तो यामिनी कृष्णमूर्ति, जिसको आप यहाँ पर भी देखें bharatnatyam में, फिर चिंता कृष्णमूर्ति, डॉक्टर बेमापति चिन्ना और सीतारमैया, ये सभी व्यक्ति फेमस हैं kuchipudi डांस को करने के लिए, है ना। और kuchipudi डांस का कुछ अभिनय अगर आप देखना चाहें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह से kuchipudi डांस को किया जाता है। और इसके बाद है oddisi नृत्य, जिसका संबंध उड़ीसा से है और ये जो है पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर सबसे पुराना जीवित नृत्य है। मतलब इसका वर्णन जो है शिलालेखों पर भी मिला है, जैसे ब्रह्मेश्वर मंदिर का शिलालेख, कोणार्क मंदिर के पास जो शिलालेख मिला है उसमें भी इसका जिक्र किया गया है और अभी भी इस नृत्य को किया जाता है। तो पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर सबसे पुराना यह जीवित नृत्य है, है ना। और इसमें कृष्ण अवतार भगवान जगन्नाथ की महिमा का अभिनय किया जाता है। और जगन्नाथ मंदिर भी कहाँ है तो पूरी उड़ीसा में, है ना। तो वही सभी पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर सबसे पुराना जीवित नृत्य है और इसका वर्णन शिलालेखों में भी मिला है, जैसे ब्रह्मेश्वर मंदिर का शिलालेख, कोणार्क मंदिर का शिलालेख। और इस नृत्य में कृष्ण अवतार भगवान जगन्नाथ की महिमा का अभिनय किया जाता है। और कुछ प्रमुख कलाकार का बात करें तो संयुक्ता पाणिग्रही, इंद्रानी रहमान और कालीचरण पटनायक। और सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें से संयुक्ता पाणिग्रही। इसको लेकर के कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि इनका संबंध किस नृत्य से है, तो इसका संबंध किससे है, oddisi से है। और अगर oddisi नृत्य का कुछ झलक आप देखना चाहें तो उसको भी देख सकते हैं, यहाँ पर यह है oddisi नृत्य, है ना। इसके बाद है manipuri. तो manipuri नृत्य जो है वो मणिपुर से संबंधित है और मणिपुर में एक जनजाति है जिसका नाम है मेतई जनजाति और उन जनजातियों के द्वारा इस डांस को किया जाता है। तो यहाँ तो एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि मेतई जनजाति का संबंध किस राज्य से है, तो ये मणिपुर से संबंधित है और इसी जनजाति के द्वारा manipuri डांस को किया जाता है और इसमें भी राधा कृष्णा से ही संबंधित अभिनय को प्रस्तुत किया जाता है। तो वही सभी यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है। इस नृत्य को मणिपुर के मेतई जनजाति के द्वारा किया जाता है और इसमें भी राधा कृष्णा से संबंधित अभिनय को प्रस्तुत किया जाता है। और manipuri डांस का जो वर्णन है वो विष्णु पुराण, भागवत पुराण और गीत गोविंद आदि में भी किया गया है। और manipuri डांस का कुछ नृत्य अगर आप देखना चाहें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा manipuri डांस, है ना। और इसके बाद लास्ट है सत्रिया नृत्य, जिसका संबंध असम से है और ये सबसे नवीनतम क्लासिकल नृत्य है। इसको 15 नवंबर 2000 ईस्वी को classical dance में शामिल किया गया था। पहले यह फोक डांस में था, मतलब लोक नृत्य में था, फिर 15 नवंबर 2000 ईस्वी को इसको classical dance यानी शास्त्रीय नृत्य में शामिल किया गया। भारत में एक संस्था है जिसका नाम है संगीत नाटक अकादमी, वही किसी भी नृत्य को classical dance में शामिल कर सकता है और बाहर कर सकता है। तो उसी के द्वारा 15 नवंबर 2000 को इस, इसको classical dance में शामिल किया गया था। यहाँ पर लिखा हुआ है यह सबसे नवीनतम नृत्य है जिसे संगीत नाटक अकादमी के द्वारा 15 नवंबर 2000 ईस्वी को शास्त्रीय नृत्य की सूची में शामिल किया गया था। और इसमें भगवान कृष्णा से संबंधित जीवन पर आधारित कथा को नृत्य के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। तो हम उम्मीद करते हैं कि classical dance से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो आपको याद हो गए होंगे और अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा तो आप नहीं छोड़ेंगे।